दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अपने फ़ोन के बटन को दोस्तों कैसे हाइड करेंगे दोस्तों, उसके हाइड करने के फ़ायदे क्या होंगे और दोस्तों उसे कैसे छिपाएंगे। तो आज की इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा दोस्तों। हाइड करने के आपके बहुत फ़ायदे हैं दोस्तों। सबसे पहली बात है कि आप, आपकी जो डिस्प्ले होगी दोस्तों उस पर ज़्यादा प्रेशर नहीं पड़ेगा, ज़्यादा आपको उस पर क्लिक नहीं करना पड़ेगा दोस्तों, उससे आपका डिस्प्ले ख़राब हो सकता है, टच ख़राब हो सकता है दोस्तों। कोई भी जब दोस्तों चलाता है, कोई और आपका दोस्त या फिर कोई भी दोस्तों आपका फ़ोन यूज करता है तो उस पर बार-बार तेज़ी से क्लिक करेगा तो आपके टच डिस्प्ले का ख़राब होना संभव है दोस्तों। तो आज इस वीडियो में मैं आपको उसे हाइड करना और छिपाना सिखाऊंगा, कैसे उसे दोस्तों आप हाइड करके आप काम कर सकते हैं दोस्तों, और क्या फ़ायदे हैं मैं वीडियो में आगे बताऊंगा दोस्तों। ये दोस्तों सभी फ़ोन में सेटिंग है, मैं आपको सेटिंग में ले जाकर दिखाऊंगा। तो दोस्तों आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना दोस्तों, क्योंकि मेरे सब्सक्राइबर पक्के दोस्त हैं दोस्तों, आपको ज़रूर सपोर्ट करेंगे अगर आप हमें सब्सक्राइब करते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन करना बिल्कुल मत भूलना दोस्तों। अगर आप इंस्टाग्राम यूज करते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके वहां से हमें फॉलो कर लें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
हाँ तो दोस्तों आज हम लोग इस फ़ोन के बटन को हाइड करेंगे। इससे दोस्तों बहुत बहुत सारे फ़ायदे हैं हाइड करने के। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको जाना होगा अपने सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपको जाना होगा, स्क्रॉल करना होगा। स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है सिस्टम नेविगेशन। ये रहा दोस्तों, आप देख लीजिए सिस्टम नेविगेशन। इस पर आपको दोस्तों क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक बटन जो होती है दोस्तों शो करने का, एक दोस्तों बटन होती है हाइड करने का, जो कि आप ऊपर जब ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो ऑटोमेटिक बैक होगा। तो चलिए दोस्तों हम अपने बटन को हाइड कर देते हैं। इस आइकन पर क्लिक करके बैक करेंगे दोस्तों। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई बटन का ऑप्शन नहीं है। अब दोस्तों कुछ ओपन करने के बाद दोस्तों चलिए मैं सेटिंग को फिर से ओपन करता हूँ। और देखिए दोस्तों अब यहाँ से मैं बैक करूँगा तो बैक हो जाएगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन कर लें। Thank you so much.